नमस्कार जैहिंद स्वागत आप सभी का दोस्तो अगर आप भी मुहम्मद शिराज को एक अच्छा गिंदवाज मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा दोस्तो भारत बंगलादेश के बीच दूसरे वंडे मुकाबले में मुहम्मद शिराज ने साकी बलहसन के साथ किया तागडा ड्रामा दसवे ओवर में छोटी सी बात को लेकर मुहम्मद शिराज ने हेलमिट पर दे मारी गेंद और फिर मैदान पर दोनों खिलाडियों के बी दोस्तो जैसे कि आप सबी तो जानते हैं कि भारत और बंगलादेश की टीम के बीच दूसरा वंडे मुकाबला शेर बंगला श्टेडियम पर खेला जा रहा है और दोस्तो इस मुकाबले में एक बार फिर से बंगलादेशी कप्तान लिटन दास ने टॉस जीत कर पहले बल् चटका कर हर किसी को हैरान करके रख दिया तो वहीं दोस्तो हम आपको बता दें कि मुहमद शिराज ने ना सिर्फ अच्छी गेंदवाजी करवाई बलकि बीच मैदान पर कुछ तकड़े ड्रामे करके उन्होंने सभी का धिहान अपनी तरफ आकरशित कर लिया जीया दोस्त चटकाया जो कि 23 गेंद में मात्र 7 रन बनाकरी मुहमद शिराज की गेंद पर बोल्डाउट हो गए लेकिन खेर दोस्तो ये तो बाद हुई इन दोनों की लाडियों की लेकिन अगर हम आपको ड्रामे के बारे में बताएं तो मैदान पर हुआ ये था कि जब मुहमद शिरा लिटन दास के आउट हो जाने के बाद बल्लेबाजी करने के लिए जहां शाकी बलहसन पहली बाउंसर गेंद पर कुछ जवाब इस मुहमद शिराज को दे नहीं पाए और फिर अगली गेंद पर ही उन्होंने चौका जड़ दिया जिसके चलते मुहमद शिराज काफी ज़ वाजी करवा रहे थे वो दो विकिट लेने के बाद अपने आपको काफी उचे दरजे का समझने लगे और उन्होंने ताबर तोड़ स्लेजिंग उनको कर डाली और इस दोरान शाकी बलहसन तो शांतर है लेकिन दोस्तों यहां पर मुहमद शिराज का रवया देखा जा सकत देते लेकिन यहां उन्होंने किसी भी तरह का एग्रेसन दिखाया नहीं जो की दर्शाता है कि साकी बलहसन में कुछ तो बदलाव आये हैं लेकिन यहां पर शाकी बलहसन भी अगर एक छोड़ पर गुसा कर देते मुहमद शिराज पर तो दोनों इक लाड़ी मैदान पर ऐ आजमुल हुसेन ने दो चौके लगाकर मुहमद शिराज को करारा जवाब दिया था खेर दोस्तों मुहमद शिराज स्लेजिंग करें या ना करें लेकिन उन्होंने दो विकिट तो यहां पांच ओवर फेकते हुए चटकाई दिये बाकि अब आप सभी क्या मानते हो कि मुह